दिन था 27 मई और साल 1964 गर्मी अपने चरम पर थी इस बीच दो बहें दो बजे रेडियो पर एक समाचार बताया गया समाचार ये था कि देश के प्यधानमंत्री पड़ित जवाह लाल नहरू अब दुनिया में नहीं रहे इस घोष्णा के साथ ही ये खबर आग की तरफ पूरी दुनिया में फैल गई कहते हैं कि उस दौर में भी खरीब धाई लाख लोगों ने उनके अंतिम दर्शन किये थे पड़ानमंत्री की मौत के महज दो घंटे बाद आनन फानन में ततकालिक रिह मंत्री गुलजाई लालनन्दा को कारेवाहक पड़ानमंत्री बनाया गया फिर यहीं से शुडू ही भारत के अगले पड़ानमंत्री की खोज की कवायत बैटकों का दौट चरने लगा इस रेस में सबसे पहले जो नाम निकल कर आया वो था मुरारजी देशाई का लेकिन देशाई के नाम पर सर्वसा मती नहीं बन सकी चार दिन चली कॉंगरेज की बैठक में आखिरकार लाल बाहदो शासे के नाम पर सहमती बनी और इस तरह देश को दूसरा पड़ानमंत्री मिला पंडित नहिरु आजाद भारत में 16 साल 9 महिने और 12 दिन परधानमंत्री रहे जो आज तक का रेकॉर्ड है इस दौरान उन्होंने कभी भी अपने उत्रादिगारी के बारे में कोई संकेत नहीं दिया था यहां तक कि उनके निधन से 5 दिन पहले उन्होंने एक प्रेस कॉन्फरेंस में इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने जवाब दिया था कि मैंने इस बारे में सोचना तो शुरू किया है लेकिन मुझे नहीं लगता कि मेरी मौद इतनी जल्दी होने वाली है इस प्रेस कॉन्फरेंस के बाद प्रधान मत्री जवाहलाल नहरू देहरादून चले गए थे यहीं पर उनकी तव्यत खराब होई 26 मई के रात को दिल्ली लोटे 27 मई की सुबह करीब 6 बच कर 30 मिनट पर उन्हें पैरालिटिक अटेक आया और फिर हार्ट अटेक आया इसके बाद वो अचेत हो गए इंदिरा गांधी के फोन के बाद तीन डॉक्टर पिम आवास पहुंचे उन्होंने पूरी कोशिश की लेकिन पंडित नेहरू का शरीर रिस्पॉंस नहीं कर रहा था कई घंटों की कोशिश के बाद डॉक्टरों ने उन्हें मित्गोशित कर दिया इतियास के दूसरे अंश में बात बच्चों के चहेते वर्ड डिस्नी की करेंगे 27 मई साल 1933 आजी के दिन वर्ड डिस्नी और बट गिले लेट ने ट्री लीटर्स पीक स्नाम की एक एनिमेटेड शॉर्ट फिल्म रिलीज की थी जिसे दुनिया भर में खूब पसंद किया गया था इसे फिल्म की कहानी पर आधारत सिली सिंफनी ने 1934 में सर्वशिष्ट एनिमेटेड शॉर्ट फिल्म के लिए अकादमी पुरस्का जीता था इस शॉर्ट फिल्म की लागत 25,000 डॉलर थी और इसने 2,50,000 डॉलर की कमाई की थी इतिहास के तीश्रे अंस में बाद एक भीशन तबाहिकी करेंगे 27 मई साल 2006 में आजी के दिन इंडोनेशिया में विनाशकारी भुकम पाया था रिपोर्ट के मुताबिक इस भुकम में करीब 5,000 लोगों की मौत हुई थी हजारों लोग घायल हुए थे जबकि 5 लाग से ज्यादा लोग बेघर हो गये थे